पुराने नेमप्लेट पर हीरो का नया दांव, फिर तहलका मचाने आ रही है ये धांसू बाइक, जानिए कब होगी लॉन्च। हीरो करिज्मा को साल 2003 में पहली बार लॉन्च किया गया था। उस वक्त हीरो और जापानी दोपहिया वाहन निर्माता कंपनी होंडा एक साथ ज्वाइंट वेंचर के तौर पर कारोबार कर रहे थे। अब एक बार फिर से हीरो करिज्मा को लॉन्च करने की तैयारी हो रही है। देश की प्रमुख दोपहिया वाहन निर्माता company Hero MotoCorp Hero MotoCorp जल्द ही घरेलू बाजार में अपनी नई बाइक को लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। कंपनी ने अपनी इस नई बाइक का एक टीजर वीडियो भी जारी किया है, जिसके अनुसार इसे आगामी 29 अगस्त 2023 को लॉन्च किया जाएगा। हालांकि इसमें नए मॉडल के नाम के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन माना जा रहा है कि हीरो एक बार फिर से करिज्मा को नए अवतार में लॉन्च कर सकता है। कंपनी ने हाल ही में इस बाइक को अपने डीलरशिप मीट में शोकेस किया था। हीरो करिज्मा को कंपनी ने पहली बार मई 2003 में लॉन्च किया था। उस वक्त हीरो और होंडा एक जॉइंट वेंचर के तौर पर इंडिया में कारोबार कर रहे थे। इसे साल 2006 में एक बार फिर से अपडेट दिया गया था। आगे चलकर साल 2007 में कंपनी ने करिज्मा आर को लॉन्च किया और सितंबर 2009 में कंपनी ने करिज्मा ZMR को पेश किया था। इसे प्रोग्राम्ड फ्यूल इंजेक्टेड इंजन के साथ पेश किया गया था। साल 2019 में मांग घटने के चलते कंपनी ने इस बाइक का प्रोडक्शन बंद कर दिया। साल 2003 के दौरान जब बजाज ऑटो अपने पल्सर रेंज के साथ 200 सीसी सेगमेंट में रफ्तार पकड़ रहा था, उस वक्त करिज्मा को कंपनी ने 223 घन सेंटीमीटर की क्षमता के एयर कूल्ड इंजन के साथ पेश किया था। ये इंजन दो शून्य पी एस की पावर और 19 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता था। हालांकि नए मॉडल के स्पेसिफिकेशन डिटेल के बारे में अभी कोई जानकारी नहीं मिली है, लेकिन संभवतः इसे नए अपडेटेड 210 घन सेंटीमीटर लिक्विड कूल्ड इंजन के साथ पेश किया जाएगा। नई हीरो करिज्मा में क्या होगा खास? जैसा कि हमने बताया कि इसमें 210 घन सेंटीमीटर लिक्विड कूल्ड इंजन दिया जा सकता है और इसे बिल्कुल नए प्लेटफॉर्म पर तैयार किया जाएगा। हालांकि अभी इसके पावर आउटपुट के बारे में कोई फिगर नहीं दिया गया है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि ये इंजन 25 bhp की पावर जनरेट करने में सक्षम होगा। ये इंजन 6 स्पीड ट्रांसमिशन गियरबॉक्स से लैस होगा। स्टाइलिंग की बात करें तो करिज्मा ZXMR में स्लीक हेडलैम्प्स के साथ sporty fairing, two piece seat, dual tone fuel tank और नैरो टेल सेक्शन मिलता है। इसमें अन्य सुविधाओं के साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और एक डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलने की संभावना है। करिज्मा XMR में स्टाइलिश अलॉय व्हील्स के साथ इसके दोनों सिरों पर डिस्क ब्रेक मिलेंगे। इसके फ्रंट में अपसाइड डाउन फोर्क के बजाय पारंपरिक टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया जा सकता है, वहीं पीछे ही तरफ मोनोशॉक सस्पेंशन दिया जा सकता है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।